दोस्तों, ये है देखिए धनिया का बीजा और ये है, ये रही नीचे मिट्टी। हम आपको धनिए से लेकर के बोने तक का सफ़र और काटने तक का सफ़र आज बताने वाले हैं। आप पूरा वीडियो देखें। दोस्तों, आज धनिए के सफ़र के बारे में बात होने वाली है। जाड़े में ज़बरदस्त धनिया होती है और हर सब्ज़ी में धनिया पड़ती है, चाहे वो सब्ज़ी हो, चाहे चटनी हो, चाहे आपका चाट बनाएं, गोलगप्पा के साथ उसका पानी बनाएं। तो ये धनिया है, इसके लिए ये देखिए मिट्टी है। मिट्टी की प्रिपरेशन सबसे बड़ी बात है कि कितनी अच्छी होनी चाहिए। तो इसमें 50% मिली हुई है वर्मी कंपोस्ट, एक भी इसके अंदर आपको ईंटा नहीं दिखेगा। इसके अंदर 30% है कोकोपिट। कोकोपिट से का जो चूरा होता है, कोको सॉइल, उससे फ़ायदा क्या होता है कि इसमें जमने में वो सहायक होती है और काफ़ी सॉफ्ट होती है। तो ये, और इसमें 20% है पिछले साल की यूज्ड खाद। तो इन सबको एक साथ मिला करके इसमें हमने इस पॉट में, जिसकी विड्थ जो है वो डेढ़ फीट है डाया इसका, और ये गहराई इसकी जो है वो एक फीट है। तो ये जो हम आज धनिया के बारे में बात करने वाले हैं आपसे, ये एक नई किस्म के धनिया हम आपके लिए लाए हैं जिसका पदार्पण हिंदुस्तान में बिल्कुल अभी अभी हुआ है। उस धनिया के बारे में आपको मैं बताता हूँ। ये देखिए वो बीजा है, औरों के मुकाबले इसका साइज़ डबल है। इस सीड का नाम है मोरक्को सीड। ये मोरक्को से सीड आई हुई है धनिया की, और इसमें तीन खास बातें हैं इसकी। और धनिए को जमने में 12 से 15 दिन लगता है, ये 3 से 5 दिन के अंदर में इसका अंकुरण हो जाता है। तो एक तो अर्ली जम गई, दूसरा और धनिया जो होती है वो खाने के का बोने के बाद और काटने की स्थिति में 50 से 55 दिन लगते हैं। ये धनिया 30 से 32 दिन के अंदर में तैयार हो जाती है। तीसरी इसकी बात है, इस धनिया की ख़ास बात मोरक्को धनिया की, कि इसकी एरोमेटिक वैल्यू बहुत है। आप इसको अगर सूंघेंगे तो बहुत खुशबू आती है। तो ये आप अगर उसको मसाले में इस्तेमाल करना चाहें तो साइड से पत्ती काटते रहें। और चौथी इसकी ख़ास बात यह है कि अगर आपने इसको पैंतीस, तीस, पैंतीस दिन के अंदर में नहीं काटा तो इसके ऊपर सीड तुरंत आ जाएगा। तो आप ये कह सकते हैं कि ये वैरायटी कैसी है। तो ये इसी पर्पज़ से है कि आप अपना बीजा बोएं, जल्दी फसल काटें और जल्दी किसान भाई इसको करें। तो आइए मैं बताता हूँ ब्रॉडकास्टिंग मेथड से कि ये कैसे इसको बोना है। दोस्तों, हमने आपको सीड के बारे में बता दिया, दूसरा हमने आपको बता दिया कि मिट्टी कैसे प्रिपेयर करनी है, कितनी सॉफ्ट होनी है, क्या कंपोजिशन है, क्या मिक्सचर है, वो मैंने आपको बता दिया। अब आई अब बोने के पहले की सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये प्रॉपरली मॉइस्ट होनी चाहिए। तो आइए आपको दिखाते हैं कि इसमें कैसे पानी डालना है। बहुत हल्का हल्का पानी चारों तरफ, आप चारों तरफ डाल के इसको गीला कर दें चारों तरफ।
हम्म, बस। अब ये देखिए ये गीला हो गया। अब अब मैं आपको बताने वाला हूँ ब्रॉडकास्टिंग मेथड से कि कैसे इसका बीजा बोना है। तो आप इसको इसका समतलीकरण कर लें, ऐसे ऐसे करके बराबर से। बहुत कस के नहीं दबाना है, हल्के से दबाना है ताकि अगर आप पानी डालें तो दाहिने बाएं ना जाए। आप देखें हल्का हल्का सा ऊपर पानी आ रहा है। और ये आप ये मोरक्को सीड है धनिया का, ये पहले आपने यहाँ रख लिया। और इसके बाद चूँकि कीमती बीजा है तो आपको दो मिनट लगेगा एक एक तरीके से आप ऐसे बीजा सेट करते रहें गमले में चारों तरफ, ताकि जो जमाव हो, फुटाव हो, वो बिल्कुल यूनिफॉर्म हो और आपको फसल काटने में बहुत आसानी हो। सबसे बड़ी ख़ास बात यह है इसकी धनिए की, जो आपको मैं आखिरी में बताऊंगा, ये छत पे बहुत आसानी से हो सकती है, जर्मिनेशन बहुत जल्दी होगा, फलत बहुत जल्दी तैयार होने वाली है। तो आप अपने यहाँ हर हफ्ते, क्योंकि अगर आप एक साथ चार पॉट में बो देंगे तो सभी 25 दिन के अंदर में तैयार हो जाएंगी। देखिए ये बीजा डाल दिया है हमने ब्रॉडकास्टिंग मेथड से, फिर उसको हमने सेपरेट करके, चूँकि बीजा कीमती है, ज़्यादा घना ना हो, तो उसको मैंने दो मिनट का टाइम लगा, उसको बराबर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ये मेरे पास एक हो है जिससे इससे मैंने इधर एरिया सॉफ्ट किया था, और इससे क्या करूँगा मैं बॉटम एरिया से इसको सीड को अंदर, क्योंकि मॉइस्चर के लिए दबाना होता है, तो इसको हम यहाँ से ऐसे ऐसे करके ये दबा देंगे। बस अब आपको पानी नहीं डालना है। हमने सीड दबा दिया है हो के बैक एरिया से। अब इस सीड को ऊपर से टॉपिंग करके ढांक देना है ताकि चिड़िया वगैरह कोई ना खाए और उसकी मॉइस्ट कंडीशन जो है बराबर रहे। तो ये इस तरीके से आपको महीन महीन वर्मी कंपोस्ट ड्राई वो आपको ऊपर से डाल देना है। दोस्तों ये जो आप सामने देख रहे हैं ये है धनिया की वैरायटी मोरक्को। इसकी जो टोटल जर्नी है वो है बावन दिन की। जब मैंने इस धनिया को बोया था तो आपको दिखाया था, जर्मिनेट होते हुए भी बताया मैंने आपको। और इसको क्या किया कि मैंने खुले धूप में रखा है, और उसको समय समय पर पानी देता रहा हूँ और उसके बाद समय समय पर पत्ती का छिड़काव भी करता रहा हूँ पानी का, सुबह और शाम, ताकि जो भी ग्रोथ हो वो सिमेट्रिकल हो और पत्ती से भी जो है वो ले। आप देखें कितनी बढ़िया धनिया जो है वो लहलहा रही है और इसकी जो खुशबू है वो आप इसकी देख नहीं सकते, कितनी ज़बरदस्त है खुशबू इसमें। और ये धनिया जब मेरे यहाँ छत पे हो सकती है तो दोस्तों आपके यहाँ भी ये धनिया हो जाएगी। आइए दिखाता हूँ धनिया आपको। देखिए ये एक धनिया, चार धनिया मैंने अलग लगाई थी, उसमें ये एक पीस है ये मोरक्को धनिया का। ये मैंने इसमें जो घनी हो गई थी वो मैंने निकाल के इसको ट्रांसप्लांट कर दिया था और उसमें एक धनिया देखिए ये है, मैं इसको ऑलरेडी खा चुका हूँ। और ये देखिए क्या गजब की जो है ये धनिया है जो वो हो रही है। दोस्तों आपने ये धनिया की जर्नी देखी और आपको ये वीडियो में उम्मीद है पसंद आया होगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि और भी चीज़ जो आने वाले टाइम में लगेंगी वो सब आप उसको देख सकें, उसका आनंद ले सकें। और धन्यवाद आपका बहुत बहुत।